पर मानते क्या है? ईश्वरोहम, मैं भगवान हूं, किसी भगवान की जरूरत नहीं, मैं बलवान हूं, मैं सुखी हूं, मैं भोगों को भोगने वाला हूं। बाहुल्यता, वो जब लोग बात करें तो उनके सुनो ऐसा लगता है काल भगवान को इन्होंने पार्टी में बांध रखा है, ऐसा लगता है जो चाहे वो मनमान। क्या कर सकता है भगवान, ऐसे भी बोल देते हैं, क्या कर सकता है भगवान, क्या करेगा भगवान। भगवान भगवान भी हंसते हैं कि यार, माया भी हंसती है, देखो मेरा बल देखो, क्या कर सकते हैं भगवान, जो तुम सोच ले सकते हो वो कर सकते हैं। कि बड़ा बहुत विचित्र है, ऐसे जाल में फंसा देता है, निकलने के चांस ही नहीं होते। वो तो अभी अवसर चल रहा सुकृतों का, तो आप मनमानी आचरण कर लो, जब अवसर आएगा ना तब आपको पता चलेगा। एक परिचय के संत थे पूर्व में, तो उन्होंने बताया था कि एक डॉक्टर थे, अमेरिका से पढ़ करके आए हुए थे और वो हड्डियों के विशेषज्ञ थे, पर ना वो संत पर श्रद्धा करते थे ना भगवंत पर। आधुनिकता एकदम, क्या भगवान कुछ नहीं है सब। तो उनका वो हमारे परिचय में किसी संबंध से आए थे, किसी भक्त आदि के संबंध से, तो उन्हें कई बार समझाने की चेष्टा की, वो अवहेलना कर देते, क्योंकि जैसे ये सब खान पान गंदा होता है ना, मांस खाना, अंडा खाना, शराब पीना, ये सब, उनको तुम समझाओ, ये समझ में है बकवास कर रहे हैं बेमतलब, बाबाजियों को और कोई काम है नहीं, छोड़ो। उनके लिए तो सब वो अपनी मस्ती उनकी अलग होती है, लेकिन उनकी मस्ती को उतारने के लिए फिर अलग डोज होते हैं। भारत आए हुए थे, उसी अवसर पर उनका एक्सीडेंट हुआ और हड्डी के वो विशेषज्ञ थे, कोई हड्डी ले बची जिसका खंडन न हो गया एक्सीडेंट में। संत कृपाल होते हैं, तो कह रहे थे, देखने गए, जब गए थे तो रो रहे थे, कह रहे थे एक बार भगवान से प्रार्थना करना, अगर मैं कहीं चलने लायक हुआ तो अब जीवन में केवल भजन करूंगा और दूसरों का हित करूंगा, अब कोई गलती नहीं करूंगा। तो उनका निश्चित भगवान तुम पर कृपालु है कि इसी जीवन में तुमको ये बोध हो गया कि कोई भगवान है, कोई भगवान है और उसकी प्रार्थना करनी चाहिए और उसकी कृपा से ही सब ठीक होता है। ये बात तुम्हारी समझ में आ गई, इसलिए भगवान की कृपा हम मानते हैं और निश्चित तुम ठीक हो जाओगे और निश्चित तुम भगवत मार्ग में चलोगे। हड्डी हड्डी, अरे वो जोड़ किए, छींक में हड्डी अलग हो सकती है, एक्सीडेंट की तो बात जाने दो, हंसी में हार्ट फेल हो सकता है। हंस रहे हो, फेल हो गया। अरे वो बहुत लीला बिहारी है, ऐसी समस्याएं पैदा कर सकता है कि देख नहीं सकते, सुन नहीं सकते, बोल नहीं सकते। मतलब डरो डरो। ये जो सोचते हो क्या जरूरत भजन की है, ये जरूरत है। बिना भजन के डरो।